अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं mahrukh और आप देख रहे हैं kitchen with Mahrukh Rajpoot. आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार और सिंपल तरीके से chicken pulao. तो हम अब स्टार्ट करते हैं। हमने एक कढ़ाई ली, उसमें एक कप घी ऐड किया, 500 ग्राम हमने लिया chicken. सबसे पहले हम chicken को फ्राई कर लेंगे। chicken को हमने कलर चेंज होने तक फ्राई करना है। देखिए अब chicken का कलर चेंज हो गया है। अब हम chicken को एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसी घी में हम दो मीडियम साइज़ के अनियन लिए थे, वो शामिल करेंगे। प्याज को हम अच्छी तरीके से फ्राई करेंगे जब तक इसका कलर चेंज हो जाए। अब हम इसमें साबुत garm masala ऐड करेंगे। इसको हम अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। अब हम इसमें ginger garlic paste और तीन से चार हरी मिर्चें हमने इसमें पेस्ट बना लिया था, अब वो ऐड करेंगे और दो मीडियम साइज़ के टमाटर ऐड करेंगे। अब थोड़ा सा पानी डालकर इसको कवर करके पाँच मिनट के लिए रख देंगे ताकि ये जो टमाटर हैं ये भी सॉफ्ट हो जाए और इनका मसाला एक अच्छे तरीके से बन जाए। अब हमारा मसाला तकरीबन रेडी है। हम इसको इसी चम्मच की मदद से और सा इसको पेस्ट सा बना लेंगे। अब हम इसमें फ्राई की हुई chicken ऐड करेंगे। इसको उसके साथ अच्छी तरह फ्राई करेंगे। अब हम इसमें स्पाइसेस डालेंगे। नमक हमने ले लिया। अब हम इसमें ऐड करेंगे lal mirch का पाउडर। lal mirch का पाउडर हमने लिया था दो चम्मच, haldi पाउडर आधा चम्मच और garm masala एक चम्मच। इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
अब हम इसमें पानी डाल के इसको 10 मिनट के लिए कवर करके रख देंगे। हमने इतना पानी डालना है कि chicken हमारा गल जाए। अब हम इसको कवर कर देंगे। अब हमारा chicken बिल्कुल गल चुका है। अब जितने हमें चावल लिए थे उससे डबल क्वांटिटी में हम इसमें पानी ऐड करेंगे। बॉइलिंग पॉइंट पे जब पानी आ जाए अब इसमें चावल शामिल कर देंगे। चावल हमने तकरीबन आधा घंटा भिगो के रखने हैं। अब हम चावलों को कवर करके रख देंगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरी वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। हमने चावलों को तब तक पकाना है जब तक इसका पानी ड्राई हो जाए। अब हमारे चावलों का पानी ड्राई हो चुका है। इतना सा बस पानी इसमें रहने देना है। अब हमने चार से पाँच अदद हरी मिर्चें ली थी, उन्हें कट कर लिया था। हम इस पर स्प्रिंकल करेंगे। अब इनको कवर करके हम तकरीबन दस मिनट के लिए रख देंगे। chicken pulao हमारा रेडी है। प्लीज़ मेरी रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मुझे फ़ीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।